जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अल्फा शेरा और एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूं आपके अपने ही चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा भारतीय सेना के अंदर RT jco भर्ती जो कि अभी पोर्ट ब्लेयर में हुई है, अंडमान निकोबार की, और उसके अलावा हवलदार सर्वेयर के बारे में। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं RT jco भर्ती जो कि फिजिकल हुआ है। ठीक है, उसमें दोस्तों एक ही कैंडिडेट जो सिलेक्टेड थे वो, वो वहाँ पर पहुँचे थे और उन्होंने क्या है सफलतापूर्वक अपना रनिंग भी पास किया, डॉक्यूमेंट भी प्लस मेडिकल भी वो फिट हो चुके हैं। अगले दौर में इंटरव्यू के लिए वो सिलेक्ट हो चुके हैं। ठीक है, और उनसे क्या है दोस्तों, रनिंग के लिए उनको अलग से दौड़ाया गया, एक उम्मीदवार था तो उसको अलग से दौड़ाया गया रनिंग के लिए, पूरा टाइम मिला उनको। और उसके बाद ग्राउंड वर्क भी उनसे करवाया गया है। वहाँ पे वहाँ पे जो कमांडिंग ऑफिसर थे, रिक्रूटिंग ऑफिसर, उन्होंने क्या है कहा कि मैं देखना चाहता हूँ कि आप ये ग्राउंड वर्क कर पाते हैं या नहीं कर पाते। तो उनसे नाइन फीट डिच भी करवाया गया, जिग जैग भी करवाया गया और छः बीम भी उनसे खिंचवाए गए। लेकिन जो कैंडिडेट थे वो बिल्कुल फिट थे, उन्होंने ये सफलतापूर्वक क्या है छः बीम भी खींचे, नाइन फीट डिच भी किया और जिग जैग भी उन्होंने कर लिया। उन्होंने कहा ये आपको ऑथराइज नहीं है, लेकिन मैं क्या देखना चाहता हूँ। जो वहाँ पे सीओ साहब थे उन्होंने कहा कि मैं देखना चाहता हूँ कि आप ये कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। ठीक है, दूसरा दोस्तों अभी उनको उनके पास एक डॉक्यूमेंट नहीं था, कास्ट सर्टिफिकेट। ठीक है, जनरल का कास्ट सर्टिफिकेट, तो उसके लिए क्या है उनको टाइम दिया गया है कि आपने बनवा के यहाँ पे ये लेके आना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों आ, बात करते हैं हवलदार सर्वेयर की। हवलदार सर्वेयर के जो बच्चे जुड़े हुए हैं वो लगातार पूछ रहे हैं कि सर जो रनिंग का टाइम है और पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड, दो ग्रुप हैं। ठीक है, कोई एक्स्ट्रा नंबर नहीं है। लेकिन दोस्तों जब फाइनल मेरिट बनेगी तो उस समय क्या ये देखा जाएगा किस बच्चे ने एक्सीलेंट मारा है, किसने बीम कितने लगाए हैं। ठीक है ना, इसका प्रभाव कहाँ पे पड़ेगा, फाइनल मेरिट में। अगर किसी ने छः बीम लगाए, किसी ने आठ, किसी ने दस, है ना, एक्सीलेंट, तो उसका जो प्रभाव है कहाँ पड़ता है, लास्ट जो फाइनल मेरिट बनती है वहाँ पे ये चीज़ें भी देखे जाती है। ठीक है ना, अगर एक उम्मीदवार है पाँच मिनट तीस सेकंड वाला और एक मिनट एक है पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड वाला, तो ये फाइनल जो मेरिट बनेगी उसमें कहीं ना कहीं क्या है इफेक्ट डालती है। तो जितने भी बच्चे हैं वो बार बार मैसेज कर रहे थे कि सर ये जो दौड़ है हवलदार सर्वेयर की, इसका जो टाइम है पाँच मिनट तीस सेकंड, पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड या छः बीम है या आठ बीम, इसका क्या है रीज़न। तो इसका रीज़न दोस्तों यही है कि अगर आप फर्स्ट ग्रुप मारते हैं, अगर बीम आप आठ लगाते हैं, दस लगाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं क्या है आपके फाइनल जो रिजल्ट होता है उसमें भी कहीं ना कहीं असर डालती है। ठीक है, तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो और बने रहें चैनल के साथ भारतीय सेनाओं और सीएपीएफ से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना भूलें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।